Hello Friends, मेरा नाम है आपिदेखे and welcome to TechSore Okay, क्या आप अपने laptop या computer को reset या format करना चाहते हैं? क्या आप जानना चाहते हैं कि format या reset कैसे करते हैं? तो वीडियो आपके लिए है तो सबसे पहले आप यहाँ पर start बटन पे आएं और right click करें इसके बाद यहाँ पर आप settings में चले जाएं Settings में आने के बाद Windows Update में जाएं हो सकता है आपके laptop में Windows Update and Security का option होगा तो उसमें चले जाएं इसके बाद आपको यहाँ पर advanced option दिखाई देगा इस पर click करें और नीचे आजाएं तो आपको यहाँ पर एक option दिखाई देगा recovery आप चाहें तो यहाँ पर setting में search भी कर सकते हैं recovery डारेक यहाँ पर आ सकते हैं search करके भी तो इसे open कर लें अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा reset this PC एक बात ध्यान से सुनें आपको वीडियो पूरी देखनी है क्योंकि बहुत important चीज आपको ending में मैं बताऊंगा तो आप यहाँ पर reset PC पे click कर लें यहाँ पर आपको दो option दिखाई देगे keep my files और remove everything अब यहाँ पर देखिए अगर आपके laptop computer में कोई भी important file काम की file नहीं है कुछ भी काम का data नहीं है तो आप यहाँ पर remove everything कर दे बट अगर आपका कुछ important data है आप delete नहीं करना चाहते हैं तो keep my files पे click करें बट यहाँ पर एक चीज होगा सब files तो रहेंगी लेकिन आपने जो भी application install की होगी वो delete हो जाएंगी तो यहाँ पर keep my files में मैं click करता हूँ तो यह this won't take a long इस तरीके से बताएगा अब देखिए अगर आप एक laptop यूज कर रहे होंगे तो laptop में local data पहले से store होता है windows की copy तो आप local install पे click कर सकते हैं बट किसी वज़े से अगर यह काम नहीं कर रहा है तो आप cloud download कर सकते हैं इसके लिए आपको internet की जरुद पड़ेगी तो आप यहाँ पर cloud download पे click करें और इसके बाद यहाँ पर next कर दे अगर आप एक laptop यूज कर रहे हैं तो आपको reset करने के लिए उसे charging पे जरूर लगाना होगा तो आप उसे charging पे लगा दे और उसके बाद यहाँ पर next next करते जाएं उसके बाद यह अपने आप reset होके वापस से यह चालू हो जाएगा अगर आप मुझसे कुछ पूछना चाहते हैं तो comment में पूछ सकते हैं मैं आपको उसका reply दे दूँगा विडियो पसंद आई हो तो टेक्स और को subscribe जरूर कर दे